आज हम Gaon ki rasoi में बना रहे हैं laukikisabji, वो भी बहुत ही नए तरीके से और बहुत ही खाने में स्वादिष्ट लगता है। इसे खाओगे तो नॉनवेज खाना भी भूल जाओगे। तो यहाँ पर हम 600 ग्राम lauki ले लिए हैं, बहुत ही खींचा है। इसे आप नेल गड़ा कर भी लेकर चेक कर सकते हैं। तो ऐसा हमको lauki चाहिए। तो यहाँ पर हम इसको छीलना से छील लिए हैं। यहाँ पर हम पतला पतला इसको गोल गोल काट लेंगे। इसी तरह से हम सारे lauki को काट लेंगे। यहाँ पर जीरा, मिर्च, लहसुन और मिर्चाई इसमें पीसने के लिए रखे हैं और इसमें आधी एक इंच हम ले लिए हैं और इसको हम ग्राइंडर जार में पीस लिए हैं। यहाँ पर देखिए सारे lauki को हम अच्छी तरह से काट कर धो लिए हैं और इसमें हम डाले हैं तीन चम्मच बेसन। और तीन चम्मच बेसन डालने के बाद हम इसमें डालेंगे वो जो पीसे थे मसाला, वो आपके पास पाउडर मसाला है तो पाउडर मसाला डाल दीजिए। हम ये खड़ा मसाला ही पीस कर डालते हैं, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो इसमें हम अलग से डाल रहे हैं मिर्ची पाउडर और हल्दी पाउडर और नमक और बेसन। तो यहाँ पर हम स्वाद अनुसार नमक डाल लेंगे। इसको हम डालकर और अच्छी तरह से मिक्स करके और सारे lauki में हम कोट करेंगे। अच्छी तरह से सब में हम इस तरह से लगाएंगे कि सारे lauki मेरा तरह से हल्दी में मिक्स हो जाए। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से कीजिएगा। तो यहाँ पर हम कुछ कर लिए हैं lauki को और यहाँ पर मेरा तवा भी गर्म हो चुका है और इसमें हम सरसों तेल डालकर इसको चारों तरफ से मिला लेंगे। तो यहाँ पर हम जो lauki को मसाला में कोट किए थे वो हम डाल देंगे और डालने के बाद हम इसको मीडियम आंच पर इसको हम धीरे-धीरे तलेंगे। तो यहाँ पर जब तक ले हम इसको गैस पर पका रहे हैं तब तक जो बचा था उसको हम इस मसाले में कोट करके सारे को एक जगह किनारे हम कर लेंगे। तो दोस्तों इस तरह से बनाइएगा तो बहुत ही स्वादिष्ट होता है और बहुत ही टेस्टी लगता है। जो बच्चे भी नहीं खाते हैं lauki वो भी इसको पसंद करने लगेंगे और खाने में इत-, इतना स्वादिष्ट होता है कि मत कहिए। बेसन का जो टेक्सचर होता है वो इसको और दुगना टेस्टी बना देता है। तो इस तरह से इसको उलटते पलटते हुए आप लाल कर लीजिएगा। इसको आप तेल में छान भी सकते हैं, मैं तवा पर ही इसको बनाई हूँ, तो आपकी मर्ज़ी। तो इस तरह से हम करके सारे को लाल करके हम इसको निकाल लेंगे। इसी तरह करते हुए हम सारे जो लौकी काटे थे उसको हम लाल करते हुए निकाल लेंगे। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक इसे ज़रूर कीजिएगा और जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं वो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए हम सारे लौकी को इस तरह से लाल सेक लिए हैं, लाल करते हुए। तो यहाँ पर देखिए मसाला हम इसमें भूंजेंगे। तो इसके लिए हम कढ़ाई में सरसों के तेल डालकर उसमें हम डाले हैं जीरा और यहाँ पर मेरा बारीक कटा हुआ प्याज था। तो यहाँ पर जीरा मेरा लाल हो चुका था तो उसमें हम डाले हैं प्याज और पत्ता। इसको हम भूनते हुए लाल कर लेंगे। और देखिए यहाँ पर मेरा प्याज लाल हो चुका है और हम इसमें डालेंगे मसाला। तो जो मसाला मेरा बच गया था तो वो हम इसमें डाल लेंगे। तो आप भी इस तरह से दोस्तों बनाइए और कैसा ये सब्ज़ी आपको लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पर हम हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर और ये बारीक कटा हुआ टमाटर इसमें हम डालकर सारे को हम भूनेंगे और इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक को डालते हुए भूनेंगे। तो लौकी की सब्ज़ी बहुत प्रकार से बनाया जाता है। एक होता है बिना मसाले का और एक होता है उस तरह से। बच्चे इसे नहीं खाते हैं, लेकिन इस तरह से बनाइएगा तो बच्चे भी खाएंगे। और लौकी बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो इस तरह से देखिए भूनते हुए हम इसमें पानी छोड़ चुके हैं। तो ज़्यादा पानी मत डालिएगा। तो यहाँ पर देखिए इतना पानी हमको चाहिए और यहाँ पर पानी में हम सारे लौकी जिसको हम फ्राई किए थे हम इसमें डालकर इसको ढककर दस मिनट पकाएंगे। तो यहाँ पर देखिए हम इसको दस मिनट पाँच मिनट हो चुका था। तो इसको हम खोलकर इसमें हम डालेंगे मीट मसाला, गरम मसाला और इसमें हम धनिया का बारीक बारीक कटा हुआ पत्ता डालेंगे और डालकर हम इसको चलाकर और ढक देंगे। तो और दो तीन मिनट पकेगा तो ये तुरंत हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए हम इसको भी ढककर दो मिनट और तीन मिनट पकाएंगे। तो देखिए यहाँ पर मेरा दो तीन मिनट हो चुका है और कितना लजीज सब्जी बनकर तैयार हुआ है।
तो इस तरह से देखिए देखने में भी कितना अच्छा लग रहा है और खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा। और लौकी जो कच्चा था इसीलिए तुरंत पककर गल गया है। तो इस तरह से आप भी दोस्तों बनाइए और मेहमानों को आने पर भी दीजिए, खिलाइए और अपने परिवार में खाकर एंजॉय कीजिए। तो इस तरह से बनाइएगा तो अंगुलियाँ चाट कर लोग लौकी को खाएंगे। तो दोस्तों अगर वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आए तो इसको लाइक करना और कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ये वीडियो कहाँ से आप देख रहे हैं ये भी कमेंट करके बताइएगा, तब तो पता चलेगा कि मेरा वीडियो कहाँ कहाँ तक जा रहा है। और जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं वो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए कितना अच्छा मेरा सब्जी बनकर तैयार हुआ है। एक बार इस तरह से आप भी बनाइए, खाइए, तब बताइएगा कैसा लगा।